आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, यहाँ पर क्वेश्चन में दिया जा रहा है आपका give the principle involve in manufacture of caustic soda by chlor alkali process. ठीक है, तो caustic soda जो है ये आपका NaOH हो गया। सो ये chlor alkali process द्वारा जो है हम कैसे manufacture uh, करते हैं ये आपका प्रिंसिपल बताना है। ठीक है, कौन सा प्रिंसिपल लगता है यहाँ पर ये बताना, ठीक है। और लिखा हुआ write chemical equations for the reaction that occur during the process. ठीक है, तो केमिकल इक्वेशंस भी लिखनी है, ठीक है, तो ये भी लिख दी जाएगा। What are the by product, ठीक है, by product of this process जो है ये आपके क्या होंगे ये भी हमको बताना, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हमको कौन सी process दी गई है, chlor alkali, ठीक है। सो आपका जो chlor alkali process है इसके नाम में ही आपका जो है मतलब छुपा हुआ। तो chlor का मतलब हो गया यहाँ पर क्लोरीन गैस जो है ये आपकी Cl2 gas जो है ये आपकी इवॉल्व हो जाती होती है यहाँ पर। एल्कली का मतलब हो गया यहाँ पर आ, सोडियम हाइड्रोक्साइड से मतलब है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है caustic soda जिसको बोला जाता है ये आपका यहाँ पर NaOH होता है, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड मतलब इसके लिए एल्कली शब्द यूज किया, और chlor जो है ये क्लोरीन के लिए, ठीक है। तो जो प्रोडक्ट फॉर्म होते हैं उनके लिए ये जो है chlor alkali process जो है उनके नाम पर रखा गया। तो when electricity is pass through an aqueous solution of sodium chloride called brine, ठीक है, ब्राइन सॉल्यूशन से अगर हम इलेक्ट्रिसिटी पास कर दें तो क्या होता है, it decomposes to form sodium hydroxide. The process is called the chlor alkali process, ठीक है। इस पूरी process को chlor alkali process जो है बोला जाता है। तो यहाँ पर जब इलेक्ट्रिसिटी पास की जाती है तो इस प्रिंसिपल का नाम हो जाएगा इलेक्ट्रोलिसिस प्रिंसिपल, ठीक है। यहाँ पर जो है ये आपका जो caustic soda बनाया जाता है तो यहाँ ब्राइन सॉल्यूशन का जो है इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है और यही इसका क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल हो जाएगा, ठीक है। जो प्रिंसिपल इन्वॉल्व होता है वो इलेक्ट्रोलिसिस प्रिंसिपल आपका इन्वॉल्व होगा, ठीक है। और यहाँ पर जो है आपका बोला जाएगा कि जो caustic soda जो बनता है वो chlor alkali process द्वारा बन रहा है by electrolysis of brine solution, ठीक है। तो ब्राइन सॉल्यूशन जो होता है aqueous solution of sodium chloride, ठीक है। सो आपकी जो इक्वेशन होती है वो आपकी क्या हो जाएगी, NaCl, और ये आपका एक्वस फॉर्म में होता है, ठीक है। और इसी को जो है ब्राइन सॉल्यूशन बोलते हैं और इसी से जो है इलेक्ट्रिसिटी जो है पास होती है, तब जाके आपका जो है यहाँ पर जो है रिएक्शन होती है और preparation of the caustic soda जो है आपका होता है, ठीक है। तो यहाँ पर NaCl जो है एक्वस फॉर्म में है और ये जो है वाटर से रिएक्शन कराई जाती है, ठीक है। वाटर से जब हम रिएक्शन कराएंगे तो वाटर जो है लिक्विड फॉर्म में, इसके जो है टू मोल्स लगते हैं और यहाँ से जो है ये आपका इस तरीके से आपका बनता है, two moles of NaOH बन जाता है, ठीक है।
तो ये आपका caustic soda जो है ये एक्वस फॉर्म में जो है जब बनता है आपका, तो ये जो है ये आपका caustic soda हो जाएगा, caustic soda, ठीक है। सो इसका जो है हमें manufacture करना था, ठीक है। सो ये तो आपका बनेगा और साथ में जो है कुछ साइड प्रोडक्ट या बाई प्रोडक्ट जिनको बोलते हैं वो बनेगा। तो यहाँ जो सी एल टू गैस जो है ये बनती है और साथ में जो है हाइड्रोजन गैस आपकी ये भी बनती है। तो ये आपकी जो है इवॉल्व होती हैं, कहाँ कहाँ पर इवॉल्व होंगी, तो chlorine gas is given off at anode, ठीक है। ये आपका क्लोरीन गैस जो है ये आपकी एनोड पर आपकी इवॉल्व होगी और जो आपकी हाइड्रोजन है वो आपकी क्या कहाँ पर हो जाएगी, कैथोड पर। तो ये जो है एनोड पर जाएगी और ये जो है ये आपकी कहाँ पर जाएगी, कैथोड पर जाएगी, ठीक है। ये जो है ये आपके साइड प्रोडक्ट है, ठीक है। तो ये जो है ये इसकी रिएक्शन हो गई, क्या हो गई, ये रिएक्शन हो गई, ठीक है। और प्रिंसिपल जो है मैंने लिख दिया है कि ये आपका इलेक्ट्रोलिसिस प्रिंसिपल, यही तो हम इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ ब्राइन सॉल्यूशन, ठीक है, सो इलेक्ट्रोलिसिस कराते हैं। और जो आपके बाई प्रोडक्ट हो जाएंगे वो आपके क्या हो जाएंगे ये भी हम लिख देते हैं। तो बाई प्रोडक्ट जो है आपका क्या क्या बना, यहाँ पर सी एल टू गैस बनी है, ठीक है आपका, और साथ में जो है हाइड्रोजन गैस जो है ये बनी है, ठीक है। सो ये दोनों जो है ये आपकी इवॉल्व हो जाएंगे, एक कैथोड पर एक एनोड पर। सो ये जो है आपके बाई प्रोडक्ट्स हो जाएंगे। सो ये जो है हमारा ये पूरा आंसर हो जाएगा, ठीक। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।